Assalamualaikum to class, आज हमने साइस का unit 2 का lesson 2 करना है Lesson का name है choosing the right material MCQs करेंगे, choose the correct option दूस जवाब का इंधाब करें, question 1 है Materials have dash which make them useful Materials की क्या चीज़ होती है जो इसे मुफीद बनाती है Properties, Options या Choice तो क्या आएगा Properties यानि हसूसियात होती है Some everyday objects made from हमारी जो रोजमरा की इश्या होती है वो किसे बनी होती है Plastic से, Metal से या Both से तो क्या आएगा, Both Plastic से भी बनी होती है कुछ चीज़े और कुछ चीज़े Metal से बनी होती है Iron is dash material Iron जो है, loha जो है, वो कौन सा material है Soft, No, Hard, Sir, Bent तो क्या आएगा, Hard, सخت The first petrol driving car was made in Germany In, उनने कया, जो पहली पेट्रोल से चलने वारी कार है वो जर्मी में बनाएगी थी, वो किस सान में बनाएगी थी 1870 में, 1880 में, 1890 में तो इसका ठीक अंसर है, 1880 में Next, देखें A car has dash body Car की body कैसी होती है प्लास्टिक की होती है, स्टील की होती है, यह ग्रास की होती है तो ठीक अंसर है Steel Wood is used for matches Because it is Wood matches के लिए इसमाल होती है क्योंकि यह float तैर सकती है, burn जाल सकती है, none तो क्या इसका अंसर है, burn जाल सकती है Steel is used for nails Because it is Steel जो है, वो इसमाल होती है क्योंकि यह साफ्ट होता है शाइनी होता है यह डाज नाट बेंड इजिली तो इसका ठीक आंसर है डाज नाट बेंड इजिली स्टील जो है वो सखत होता है इसलिए वो असानी से बेंड नहीं हो सकता नेक्स से कि कार सीट्स और फाइब्रिक कवर्ड बिकास इट इस कार की जो सीट्स होती है वो फाइब्रिक कवर्ड होती है क्योंकि यह कंफर्टेबल होती है साफ्ट होती है या बोथ अरांदा होती है नरम होती है यह दोनु होती है तो क्या इसका ठीक आंसर है बोथ दा विं शीशे से बनी होती है तो इसका ठीक आंसर है class, next देखी a motor car is made up of many different things, motor car जो है बहुत जैदा मुतलिफ चीजों से बनी होती है, objects भी होती है, चीजें, यहां क्या आएगा, materials, इसका ठीक आंसर है materials, clay is used to make, clay होते हैं, मट्टी, मट्टी इस्तमाल होती है, क्या बनाने के लिए, bricks, intense, steel, plastic तो इसका ठीक आंसर है bricks, intense, you can see easily through, आप असानी से देख सकते हैं, wood, wood लकडी में से, wall, मतलब की दिवार में से, या glass, शीशे में से, तो आप शीशे में से असानी से देख सकते हैं, waterproof material, absorb, जो waterproof material लोते हैं, वो जज़ब कर सकते हैं, use को, water को, या milk को, तो इसका ठीक आंसर है, water, next, देखें, bucket is made from, जो bucket होती है, वो किस से बनी होती है, steel से, iron से, या plastic से, इसका ठीक आंसर है, plastic, could plastic have been used to make any of the metal objects, तो इसका ठीक आंसर है, yes, no, या none, तो इसका ठीक आंसर है, no, यह इसी तरह आपने MCQs याद भी करने है,